कोहरे का कहर लगातर बढ़ता जा रहा है जिसको लेकर अब जग्जर पुलिस अलर्ट हो गई है खुद पुलिस कप्तान राजेश दुगल ने इसकी जिम्मेदारी संभाली है SP दुगल ने सडक सेफटी सब्था अभिहन चलाया है जिसमें ट्रैफिक S.H.O. के अलावा अन्य पुलिस कर्मचारियों की ड्यूटी लगाए गई है वाहनों पर रिफ्लेक्टिव टेप लगानी शुरू कर दी गई है इसके लावा सडकों पर साइन बोर्ड और फ्लेक्स बोर्ड बनाकर पब्लिक प्लेस पर लगवा दिये गए है SP राजश दुगल का कहना है कि कोहरा जिस तरह से बढ़ रहा है उसको देखते हुए हमारी जिम्मेदारी बनती है कि सडक हाथसों को रूखा जाए जिसके लिए जजज़र पुलिस ने स्पेशल टीम का गठन किया जो न केवल लोगों को जागरू करेगी बलकि साइन बोर्ड सडकों के किनारे लगाने रिफलेक्टिव टेव वाहनों पर लगाने के साथ साथ पब्लिक प्लेस पर भी फ्लेक्स लगाए गए है ताकि लोग कोहरे के कहर से बच सकें स्पी के मताबिक उनका कर्तव्वे है कि जिले के लोगों की सुरक्षा हर लिहास से करना इसके लिए वो स्वेम वा उनकी टीम उसके लिए प्रयासरत है कि हमारी जो अभी रोड सेफटी वीक भी हमारा चला हुआ अभियान भी चला हुआ इसमें और हमारे ऐसे चो ट्रैफिक जो बादूर गड़ हैं और हमारे जजजर के जो इंस्पेक्टर हैं राजेश तो वो डे टू डे इसमें खाफी प्रयासरत हैं कि लोगों की गाडियों पे पुलिस की तरफ से कंपलिमेंटरी और रिफ्लेक्टिंग टेप लगाना और उनको सेस्टाइज करना भी ट्रैफिक रूल्स के बारे में तो मारा कंटिनुएस ये दोनों बादूर में जजर में भी और सब्डिजिन लेवल बेरी में भी सभी पुलिस्टेशन वाई सभ सब्सक्राइबल पर पंप्लेट भी सपवाई हैं और बस्टेंड पर रेलिव स्टेशन पर सभी जगें हमने अपने पंप्लेट डिस्टिक पुलिस की तरफ से बढ़ा के लगाए हैं और मेली जो हम रिफ्लेक्टिंग टेप है और उनको जो स्टीकर्स हैं वो भी हम अपनी सुरक्षा को लेकर अपनी तरफ से प्रयास धरूर कर रही है अब उम्मीद है कि आम जनता भी पुलिस के नियमों को फॉलो कर अपने आपको सुरक्षित रखे विरो रिपोर्ट